दोस्तों एक काफ़ी बड़ी न्यूज़ आज के दिन यहाँ पर इंडियन क्रिप्टो मार्केट में देखने को मिली है क्रिप्टो करेंसी टैक्स को लेकर। मतलब गवर्नमेंट ने यहाँ पर क्रिप्टो पर तीस परसेंट का टैक्स लगा दिया है। अगर आप देखें तो ये काफ़ी बड़ा टैक्स है, हैवी टैक्स यहाँ पर क्रिप्टो पर लगा हुआ है, जो फाइनेंस मिनिस्टर ने यहाँ पर अपनी जो अनाउंसमेंट थी उसमें क्लियर किया हुआ है। लेकिन अगर आप देखें यहाँ पर काफ़ी सारे रूमर्स अभी भी मीडिया में फैलते हुए नजर आ रहे हैं और काफ़ी सारे लोग अभी भी कंफ्यूज है टैक्स को लेकर कि टैक्स की बातें जो यहाँ पर कही गई है उसमें क्या हो सकता है। मतलब क्या क्रिप्टो करेंसी में घाटा होने पर भी टैक्स देना पड़ेगा, और अगर ऐसा होता है तो शायद ये पहली बार हो रहा होगा कहीं पर जहां पर घाटे के साथ भी आपको टैक्स देना पड़ेगा। मतलब अगर आपने एक लाख रुपए इन्वेस्ट किए हुए हैं और वो एक लाख रुपए आपके सत्तर हजार रुपए बच गए हैं तो उसमें भी आपको क्या थर्टी परसेंट का टैक्स देना पड़ेगा। तो काफ़ी सारे सवाल है जिनके जवाब अभी तक यहाँ पर क्लियर होते हुए नजर नहीं आ रहे। फिर भी अगर आप देखें यहाँ पर काफ़ी कुछ जो बातें हैं वो क्लियर की है जो फाइनेंस मिनिस्टर है उन्होंने। जो डिजिटल एसेट्स हैं उन पर थर्टी परसेंट का टैक्स लगेगा, no deduction to be allowed except cost of acquisition. मतलब इसका यह है कि यहां पर अगर आप एक हज़ार रुपये लगा रहे हैं और एक हज़ार रुपये जो है आपके कन्वर्ट हो गए दो हज़ार रुपये में, मतलब जो एक हज़ार रुपये था वो आपका बेस अमाउंट था, उसमें से टैक्स नहीं कटेगा। जो आपने यहां पर प्रॉफिट बुक किया हुआ है उसमें से टैक्स कटने वाला है। मतलब सौ रुपए के आपके यहां पर एक सौ बीस रुपए हो गए हैं, तो ये जो बीस रुपए आपने यहां पर कमाए हुए हैं उस पर आपको तीस परसेंट का टैक्स देना पड़ेगा। तो इस टाइप से यहां पर टैक्स जो है वो लगेगा। इसके अलावा अगर आप सोच रहे हैं कि यहां पर डिडक्शन किया जाए, मतलब जो आपने यहां पर खर्चा पानी लगाया हुआ है क्रिप्टो करेंसी ट्रेडिंग, मतलब यहां पर आपका मोबाइल बिल या फिर कुछ भी अदर कॉस्ट जो आपको यहां पर लग रहा है, तो उसका जो कॉस्ट है उसको यहां पर डिडक्ट नहीं किया जाएगा। सिर्फ यहां पर आपका जो बेस अमाउंट है उसको ही आप अलग कर सकते हैं और प्रॉफिट जो है उससे आपको यहां पर टैक्स देना पड़ेगा। इसके अलावा loss from sale of digital assets can be set off only against the gains from sale of virtual digital assets. जहां पर अगर आपको लॉस हो रहा है डिजिटल एसेट्स से और आप उसे सेट ऑफ करने की सोच रहे हैं और किसी अदर बिजनेस के साथ सेट ऑफ करने की सोच रहे हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो सकता। मतलब अगर आप उसे सेट ऑफ करना चाहते हैं तो सिर्फ आप वर्चुअल डिजिटल एसेट्स के साथ ही उसे सेट ऑफ कर सकते हैं, किसी अदर बिजनेस के साथ उसे सेट ऑफ नहीं कर सकते। मतलब अगर आप यहां पर क्रिप्टो करेंसी में ट्रेडिंग कर रहे हैं और आपको यहां पर लॉस हो गया है तो उसका जो सेट ऑफ करना है वो आपको क्रिप्टो करेंसी की ट्रेडिंग से ही करना है। आपका कोई सा अलग बिजनेस है उसके साथ आप यहां पर इसे सेट ऑफ नहीं कर सकते। इसके अलावा अगर आप देखें gift to be taxed in the hands of the recipient, जो यहां पर रेसिपिएंट है जिसे आप यहां पर गिफ्ट दे रहे हैं, मतलब हो सकता है आप अपने फैमिली मेंबर्स को यहां पर क्रिप्टो को ट्रांसफर कर रहे हैं तो वहां पर जो उसे लेगा, मतलब जिसको भी आप ट्रांसफर कर रहे हैं उसको भी यहां पर टैक्स देना पड़ेगा। इसके अलावा अगर हम बात करें अगली अपडेट की, जो एक और काफी बड़ी अपडेट है, payment T D S rate one percent, जहां पर जो टी डी एस है वो भी वन परसेंट डिडक्ट किया जाएगा। मतलब अगर आप यहां पर पेमेंट को ट्रांसफर कर रहे हैं, दूसरे एक्सचेंजेस पर ट्रांसफर कर रहे हैं या फिर अपने हार्ड वॉलेट में ट्रांसफर कर रहे हैं, तो वहां पर भी जो टी डी एस है वो वन परसेंट का डिडक्ट होने वाला है। अगर अभी आप देखें दोस्तों काफ़ी कम यहाँ पर जो पैसा है वो लगता है। अगर आप यहाँ पर एक्सचेंज से दूसरे एक्सचेंज में मनी ट्रांसफर करते हैं, जो क्रिप्टो है उन्हें ट्रांसफर करते हैं, तो आपने देखा होगा जो वहां पर पैसा कटता है वो जीरो पॉइंट जीरो वन या जीरो पॉइंट जीरो टू के हिसाब से होता है। लेकिन अगर अभी आप यहाँ पर देखें तो लगभग वन परसेंट का टी डी एस यहाँ पर डिडक्ट किया जाएगा। तो काफ़ी सारी बड़ी अपडेट्स यहाँ पर फाइनेंस मिनिस्टर ने अपनी अनाउंसमेंट में दी है। लेकिन अगर आप देखें जल्दबाजी में यहाँ पर काफ़ी कुछ चीज़ें हैं वो देखने को मिली है। अभी तक अगर आप देखें तो काफ़ी सारी बातें हैं जो क्लियर नहीं हो पाई है और कब से ये अप्लीकेबल होगा, मतलब जो crypto Tax है वो कब से लगने वाला है। इसके अलावा हो सकता है आने वाले टाइम में इसको लेकर थोड़ी सी क्लेरिफिकेशन और भी हो जाए, तो आपको यहाँ पर अभी इंतजार करना चाहिए। मीडिया में काफ़ी सारे रूमर्स अभी भी देखने को मिल रहे हैं कि यहाँ पर जो घाटा होगा उस पर भी टैक्स देना पड़ेगा और अगर ऐसा होता है तो फिर काफ़ी सारे इन्वेस्टर्स यहाँ पर ऐसे हैं जो काफ़ी छोटे स्मॉल इन्वेस्टर्स हैं, उनके लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि अगर आप देखें क्रिप्टो मार्केट काफ़ी ज़्यादा वोलेटाइल है और इस वोलेटाइल मार्केट में यहाँ पर इतना बड़ा टैक्स देना एक बहुत बड़ी बात हो जाती है। मतलब एक लाख रुपए आप लगा रहे हैं और एक लाख रुपए आपके यहाँ पर लगभग तीन लाख रुपए में कन्वर्ट हो रहे हैं, तो जो बचे हुए दो लाख है उसमें से आपको तीस परसेंट का प्रॉफिट निकाल कर देना पड़ेगा। जो बड़े इन्वेस्टर्स हैं उनके लिए ही काफी ज्यादा मुश्किल हो जाएगा इतना बड़ा टैक्स देना, तो जो छोटे इन्वेस्टर्स है जो यहाँ पर हजार, दो हजार, तीन हजार रुपए लगाते हैं वो कितना टैक्स देंगे। उसके अलावा यहाँ पर एक्सचेंज पर जो ट्रांसफर होगा उसकी फीस अलग। तो दोस्तों काफी कुछ ऐसी अपडेट्स है जिनका यहाँ पर नेगेटिव इंपैक्ट इन्वेस्टर्स पर पड़ता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन पॉजिटिव साइन की अगर हम बात करें तो टैक्स उन्हीं चीजों पर लगता है जो रेगुलेट होती है। इसका मतलब ये है कि क्रिप्टो का रेगुलेशन अब इंडिया में हो रहा है, मतलब यहाँ पर क्रिप्टो जो है वो रेगुलेट होगा, ये एक अच्छा साइन है। इसके अलावा शुरुआत अगर आप देखें काफी सारे पहले रूमर्स देखने को मिले, जहां पर आपने सुना था कि दस साल की जेल भी हो सकती है, उसके साथ यहां पर काफी बड़ा फाइन भी देखने को मिल सकता है, लेकिन वो सब बातें यहां पर गलत साबित हो गई है। एक अच्छा साइन ये है कि यहां पर जो टैक्स है वो लगाया गया है। टैक्स अगर आप देखें काफी ज्यादा है, आने वाले टाइम में यहाँ पर टैक्स जो है वो कम होना चाहिए। और अगर आप देखें सोशल मीडिया पर काफी सारे क्रिप्टो इन्वेस्टर्स ये आवाज भी उठा रहे हैं क्रिप्टो करेंसी के टैक्स को लेकर, और हैशटैग में भी अगर आप देखें तो लगातार ट्विटर पर ट्रेंडिंग में बना हुआ है आज के दिन में। और अगर आप देखें यहाँ पर जो कांग्रेस के प्रवक्ता हैं उन्होंने भी काफी सारे सवाल जो है वो वित्त मंत्री मतलब फाइनेंस मिनिस्टर से पूछे हुए हैं क्रिप्टो करेंसी के रेगुलेशन और रेगुलेटर के बारे में, उसके अलावा निवेशक की सुरक्षा के बारे में। तो अगर आप देखें तो यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल अभी के समय में तो यही है, तीस परसेंट टैक्स कैसे यहाँ पर जो क्रिप्टो इन्वेस्टर्स है वो भर पाएगा और ये कब से एप्लीकेबल होगा।
तो दोस्तों।
तो बहुत जल्द हमें यहाँ पर क्रिप्टो के रेगुलेशन और उस पर जो टैक्स लगाया गया है उसको लेकर क्लेरिफिकेशन जो है वो फाइनेंस मिनिस्टर के द्वारा मिलते हुए नजर आएंगे। तो आपको अभी भी इंतजार करना चाहिए। और कोई भी अपडेट पाने के लिए दोस्तों चैनल से जुड़ जाएं, साथ ही टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर ले, वहां पर भी आपको क्रिप्टो से जुड़ी हर एक अपडेट सबसे पहले प्राप्त होगी। अब हम आपको मिलते हैं किसी और नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। Thank you.